हेलो दोस्तों अगर आप भी सर्च कर रहें एक बैस्ट बेर ट्रीमर तो मैं आपको बता दू आप एकनुक्त सही वीडियो पर आए क्योंकि इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने मार्केट में जाकी काफी ज्यादा रिसर्च कर रहे हैं और एवन ट्रीमर का मेरा काफी अच् आप 5 बेस्ट ऐसे आल-इन-वन ट्रीमर जिसे आप मल्टीबल टाइप सी ग्रूमिंग कर सकते हैं चाहिए फिर आपको बीर्ड सेट करने हो एच तो एच नोज एयर ट्रिम करने हो या फिर आपके बॉड़ी के हैर रिमूव करने हो आप उन ट्रिमर को आल-इन-वन परपस करने से पहले कौन से पॉइंट आपको दिहान रखने चाहिए सिंप्ली इस चैनल पर ट्रिमर की बाइंग गाइड का वीडियो भी अप्लोटेड है जिसका बेस्ट बाय लिंक आपको उपर आई बटन में मिल जाएगा जहां से जाके आप उसे चेक आउट कर सकते हैं सिंप पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा दोस्तों यहां पर यह सिसका का अल्टरा ट्रिम एश्टी थ्री फाइड डबल जीरो हाइब्रिड ट्रिमर मतलग क्या होता है सिंपली अगर आप ट्रिमर को यूज कर रहे हो और यूज करते करते उसकी बैटरी डेन हो जाए तो ऐसे में क्या कर सकते का अपिसे इंसेंट चार्ज पर लगा के इंसेंट यूज कर सकते मताब को वेट नहीं करना पड़ेगा कि चार्ज हो तो मैं फिर अपनी बीड शाइट करूँ ऐसा इसमें नहीं है इसलिए यह थाइब्रिड ट्रिमर बहुत ज़्या यूसपूर होते है इस ट् इस्पीरियंस मिलेगा ट्रिमर से ट्रिमिंग करनेगा यह बात आखों हमेशा ध्यान रखनी है बात करें इस ट्रिमर के रंटाइम की तो यह आपको 120 मिनिट का रंटाइम पूरवाइट कराता है वह इसे चार्ज होने में सिर्फ तू आर्स का समय लगता है बात करें इसके ब्लेड के तो इसमें स्पेम घाये चील सेय्फ शाप निग तूर्ब्लेड मिल जाते हैं जिसका के बाज़े से मर में आपको फोली वॉॉश अबल बॉडी है साथ ही साथ इससका के स्ट्रिमर में आपको चार्ज चार्जिंग इंडिकेटर ए студफ मिलेंग साथ के साथ आने वाली आटेचमेंस की तो इसके साथवाट डउनिंग के लिए काफी यूस्पुल है साथे साथ इसमें आपको दूप्ट से आप मल्जास इनकों मेर्याचिंग कर सकते में वेड की बात करे दूर मिर्ड की होट आज की रिट में यह ट्रिमर दोस्तों काफी अच्छा है चार्जिंग टाइम पीस का काफी पढ़िया है फास चार्जिंग का सपूर्ट आपको मिल जाता है और 120 मिनिट का यह रेंट आपको प्रोइड कराता है साथ इसाथ मल्टिपल अटेश्मेंट मिल जाते हैं मल्टिपल क्लीनिंग के लिए और सबसे अच्छी बात इसमें आपको चार्जिंग इंडिकेटर मिल जाता है यह ट्रिमर मुझे काफी अच्छा लगता है इसकेosit काफी अच्छी है और सबसे अच्छी बात प्राइज वाइज भी यह ट्रिमर काफी जस्टिपाइड है तो अगर आपका बजट 1300 से मतलब 1500 के अंदर अंदर है तो ऐसे में आप इस Siska Ultra Trim Trimmer को consider कर सकते हैं यह Trimmer मुझे काफी अच्छा लगता है इसके मैंने इसको first number पर रखा है price wise भी और feature wise भी इसका best buy link आपको नीचे description में मिल जाएगा अब बढ़ते हैं second number के trimmer के तरह अब number second पर मैं आपको suggest करूँगा दोस्तों यह Philips का multi grooming kit जिसका exact model number आपको screen पर दिख रहा होगा इसकी मिनिट का runtime आपको provide कराता और इसे full charge होने में six to seven hours लगते हैं साथ ही साथ ही स्ट्रीमर का head washable है इसकी body washable नहीं है और नहीं इस पर कोई आपको IPX rating टेकने को मिलती है लेकिन इस्ट्रीमर के साथ आपको nine in one attachment मिल जाते हैं मत्तब कि आप इसे nose, hair, beards, head hair, body grooming सब कुछ क बर सकते हैं इसके साथ आपको nine attachments मिलते हैं साथ ही साथ ही travel lock मिल जाता है with safety pouch और सबसे अच्छी बात फिलिपस इस पे भी आपको two years की warranty प्रोवाइड कराता है और प्लस one year की extended warranty भी प्रोवाइड कराता है आप इस टेमर को जब इसकी website पे register करवाते हैं फिलिपस की बात करू प्राइस की दोस्तों तो इसका प्राइस है दोस्तों 1600 मिल्यान रुपे यह ट्रिमर nine in one attachment के साथ आता है multiple attachment मिलते हैं तो आप इससे all in one type की grooming कर सकते हैं लेकिन इसके साथ आपको fast charging का option नहीं मिलता है और second thing इसमें आपको battery indicator या charging indicator नहीं मिलता है तो इस चीज के आपको ध्या काफी अच्छे ट्रिमर है कि मैंने काफी research करके consider किया है क्योंकि बहुत से ट्रिमर में क्या होता है क्या को hair pulling के issue होते है इचिंग के issue होते है या skin infection की chances बढ़ जाते है जब आप ट्रिमर को skin to skin transfer करते हैं या use करते हैं तो यह सब problem आपको इन पांचों ट्रिमर के अंदर बिल design भी काफी premium और इसके अंदर आपको 0.5 mm प्रिसीजन से लेके 10 mm तक की प्रिसीजन सेटिंग मिल जागी है जिससे आप अपने according beard के जो hair होते उनकी length अड़ेस्ट कर सकते हैं इस ट्रिमर के अंदर भी आपको स्टील सेल्फ शापनिंग ब्लेड देखने को मिलते हैं जो कि आ 9-10 hours मतलब कि अगर आप ट्रिमर को चार्ज पर लगा के भूल जाते हो और आपको ऐसी आदत है तो ऐसे में आप इस ट्रिमर को भी consider कर सकते हैं इस ट्रिमर के साथ आपको दोस्तों washable head मिल जाता है इसकी body washable नहीं है ध्यान लखना और बात करें इस ट्रिमर के साथ आने वा इस ट्रिमर को फुल्फिल कर सकता है तो ब्रोन का यह ट्रिमर भी काफी अच्छा है बात करें ब्रोन के प्राइस की दोस्तों इसका प्राइज है दोस्तों 1849 रूपीस तो इस ट्रिमर का जो प्राइज है वह भी justify है multiple attainments आपको इसके साथ मिल जाते हैं सबसे अच्छी बात skin friendly blade है लेकिन इसमें भी आपको battery indicator नहीं मिलता है पता नहीं कंपनियों को क्या problem में इतने महेंगे trimmer बना देती है लेकिन battery indicator देती ही नहीं है कि बाई कब charge होगा और कब battery drain होगी यह तो पता लगे वो इस trimmer के अंदर available नहीं है तो ऐसे में अगर आपको यह battery indicator issue नहीं लगता है मतलब इसके features भी काफी अच्छे है price wise भी काफी अच्छा है और इसकी performance भी काफी अच्छी है यह trimmer है दोस्तों MI का grooming kit pro trimmer यह trimmer दोस्तों काफी premium black matte design के साथ आता है इसमें आपको 40 lens setting adjustment के option मिल जाते हैं और साथी साथ skin friendly blades मिलते हैं MI के trimmer के runtime की बात करें तो 90 minute का runtime आपको provide कराता है in single charge और इसे चार्ज होने में सिफ लगते हैं 2 hours अब बात करें के other feature की तो इसमें आपको type C fast charging का option मिल जाता है LED battery screen display मिल जाती है fully washable body मिल जाती है with IPX 7 rating बात करें इसके साथ आने वाले attachments की तो इसमें भी आपको multiple attachments मिल जाते हैं जिससे आप multiple type की grooming कर सकते हैं चाहे फि इस त्रेमर में भी आपको travel lock मिल जाता है safety pouch के साथ और बात करें इस पर warranty की तो MI इस पर आपको two years की warranty प्रवाइट कराता है बात करें price की तो 2449 रुपी जिस त्रेमर का प्राइज है दोस्तों आज की रेट में की त्रेमर काफी अच्छा है अल्मोस हर एक feature आपको इसके भी मिल जाते हैं और एक और चीज यह hybrid टेमर है मतलब कि आप इसे wireless तो यूज कर नहीं सकते हैं instant अगर इसकी battery drain हो जाए तो आप इसे instant charging पर लगाके instant use कर सकते हैं तो यह काफी अच्छी बात होती कि आपको wait नहीं करना पड़ता कि trimmer कपचा जो और वापस से मैं अपनी trimming continue क करूं तो यह hybrid trimmer काफी useful होते हैं तो ऐसे में MI का यह जो trimmer है काफी अच्छा लगता है almost सारे feature मिल रहे है और 40 lens setting मिल रहे है तिनी तो आप खुद यूज नहीं कर पाओगे तो ऐसे में यह trimmer जो है काफी अच्छा है इसका भी best buy link आपको नीचे description में मिल जाएगा अब बढ काफी compact design के साथ आने वाला trimmer है और इसकी जो build quality है वो भी top notch है बात करें streamer के precision की तो 0.5 mm का precision आपको streamer मिल जाता है और इसमें भी आपको self sharpening stainless steel blades मिलते हैं बात करें streamer के other feature की तो सबसे पहले यह आपको 120 minute का coldless runtime प्रवाइट कराता है और इसे full charge होने में लगते हैं सिर्फ 2 और streamer के अंदर आपको 5 minute quick charging का option भी मिल जाता है मतलब के आप इसे 5 minute charge करके एक बार beard अराम से set कर सकते हैं फिलिप्स के streamer पे आपको IPX68 rating मिल जाती है जिसकी विज़े से इसकी body fully washable body तो आप इसे नहाते वे भी यूज कर सकते हैं इस streamer में आपको 13 multiple attachments देखने को मिलते हैं जिससे आप multiple types की trimming कर सकते हैं चाहे आपको nose hair clean करनी हो, beard set करनी हो, head hair set करने हो या फिर अपनी body के hair remove करने हो इस streamer के साथ भी आपको generally travel lock मिल जाता है for safety purpose और carry करने के लिए travel pouch मिल जाता है फिलिप्स इस streamer पर आपको two days की warranty पुरवाइट कराता है और वही फिलिप्स की हर एक trimer की तरह इस पे भी आप अगर इसको website पर register करवाएंगे तो one year की extra extended warranty भी आपको मिल जाएगी पात करें फिलिप्स के streamer के प्राइस की दोस्तो तो 3899 रुपीज streamer का प्राइस है दोस्तो आज की रेट में streamer के अंदर आपको almost सारे feature मिल जाते है charging indicator मिल जाता है 13 attachments मिल जाते है और two hours के अंदर ये full charge हो जाता है और five minute quick trim वाला option तो आपको इसमें मिली रहा है ये trimmer मुझे काफी अच्छा लगता है price wise भी justify नहीं को कि इसकी build quality भी काफी अच्छी है लेकिन ये hybrid trimmer नहीं है मतलग कि अगर आप इसे use कर रहे हैं और battery drain हो गई तो आप इसे instant charge पे लगा कि use नहीं कर सकते पांच मिनिट आपको wait करना पड़ेगा क्योंकि इसके अंदरा को quick five minute का option मिलता है जिससे आप एक बार पांच मिन चार्ज करने के बाद एक बार bear trim कर सकते हैं बाकी इस trimmer के अंदर कोई भी कमी नहीं है ये trimmer भी काफी अच्छा है इसका भी best buy link आपको नीचे description में मिल जाएगा तो दोस्तों ये वो पांच ऐसे best trimmer थे जिने आप consider कर सकते हैं in this season of 2023 और ये all-in-one trimmer है जो कि आपको multiple attachments के साथ मिलते हैं I hope आपके सारे doubt clear हो गए होगे I know कि एक trimmer के लिए six to seven hour charging time बहुत लंबा होता है लेकिन don't worry इसमें आपको और भी option है जैसे MI का grooming kit हो गया ये फिलिप्स का या फिर आप सिस्कार के SDK trimmer को भी consider कर सकते हैं बाकि ये पांचो के पांचो टेमर काफी अच्छे हैं कि सभी के best bell link आपको नीचर दिस्क्रिशन में मिल जाएंगे कोई bit out or trimmer से related या किसी भी other appliances से related तो नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हैं मैं आपके सारे कमेंट के reply जल से जल करने की कुशिश के रूमा और हां इस वीडियो से आपको थोड़ी से भी value मिली ये वीडियो आपको informative लगी तो make sure यार चैनल को subscribe करके bell icon को दबना ना भूले क्योंकि आपके एक subscriber से मुझे motivation मिलता है और मैं आपके लिए ऐसी वीडियो बना पाता हूं बाकि मिलते हैं एक और वीडियो में thanks for watching shopping bazaar